Hello students, let us see exercise 2.4 question number 1। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 को। Amina thinks of a number. Amina जो है एक नंबर सोचती है and subtracts five upon two from it, और इसमें से फाइव बाई टू क्या कर देती है, सब्ट्रैक्ट कर देती है। She multiply the result by eight, उसके बाद जो रिजल्ट आता है उसमें एट से मल्टीप्लाई करती है। The result now obtained is three time the same number. अब जो रिजल्ट मिलता है वो उस नंबर का जो उसने थिंक किया था उसका क्या है, थ्री टाइम्स है, यानी तीन गुना है। What is the number, तो वह नंबर क्या होगा। तो आइए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आप उस नंबर को क्या मानेंगे, एक्स। जो नंबर फाइंड आउट करना है उसको हम मानेंगे एक्स। अब एक्स में से कितना सेपरेट करती है, फाइव बाई टू, तो हो जाएगा x minus five by two, और इसके रिजल्ट में हमें एट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। और इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री टाइम्स एक्स, क्योंकि वो नंबर जो थिंक करती थी अमीना वो एक्स है, तो थ्री टाइम्स एक्स हो जाएगा। ओके, तो आइए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर वन को। तो आप लिखेंगे let the required number equal to x, यही नंबर हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। उसके बाद अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब अमीना इसमें से फाइव बाई टू सब्ट्रैक्ट करती है, तो x minus five by two. अब इसके रिजल्ट में एट से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, जो नंबर वो थिंक करती है उसका थ्री गुना हो जाता है। तो आप लिखेंगे multiply by eight equal to three into x means three x, ठीक है ना। अब आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए एट का मल्टीप्लाई एक्स में होगा और एट का multiply minus five by two में होगा, तो eight into x equal to eight x, उसके बाद प्लस माइनस का इंटू माइनस, अब देखिए ये हो जाएगा five by two into eight, cut रहा काट दीजिए, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, कट गया, इक्वल टू थ्री एक्स। अब सॉल्व कर लेते हैं, तो eight x minus five four जा twenty equal to three x. अब ये प्लस थ्री एक्स है, इसको इधर ले आइए लेफ्ट साइड में, और माइनस ट्वेंटी को राइट साइड में ले जाएंगे, साइन चेंज हो जाएगा। तो ये प्लस थ्री एक्स है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस थ्री एक्स, और ये माइनस ट्वेंटी है इधर जाएगा यानी राइट साइड में जाएगा तो क्या होगा प्लस ट्वेंटी। ओके, तो लिख लेते हैं eight x minus three x equal to twenty. Eight x में से थ्री एक्स माइनस करेंगे तो आएगा five x, five x equal to twenty. अब फाइव मल्टीप्लाई में है तो इधर भेजेंगे क्या होगा डिवाइड में, तो x equal to twenty divide by five कर दीजिए, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो एक्स इक्वल टू क्या आ गया फोर। तो जो एक्स आया है वही आपका क्या है, रिक्वायर्ड नंबर है। तो आप, तो आप लिखेंगे therefore required number equal to four. Okay.